नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं के गणित के मोस्ट इंपॉर्टेंट objective question के बारे में, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता है कि बिहार बोर्ड में 50% objective पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, 50% objective का मतलब है कि 50 नंबर का objective प्रश्न पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स, 50 में 50 ठोकने के लिए आप लोग को क्या करना होगा, तो भाई Chapter wise objective पढ़ना होगा। और Chapter wise objective आप लोग को कहाँ मिलेगा, बस आप लोग सही जगह आ चुके होंगे। तो यहाँ पे Aryan online class जो है आप लोग के लिए Chapter wise objective डाल रहा है। तो फाइनली फ्रेंड्स, इससे पहले वाले वीडियो में आपको मैं बताया था वास्तविक संख्या, और ये जो हमारे दूसरा वीडियो है बहुपद का, ये दूसरा अध्याय है और ये दूसरा वीडियो है। इससे पहला वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, जहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं और अच्छे से अच्छी तैयारी आप लोग कर सकते हैं। कहीं कोई दिक्कत नहीं, सभी सब्जेक्ट का मैं तैयारी करूंगा, वो भी Chapter wise objective खींच के, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज की इस वीडियो में हम लोग टोटल देखेंगे 36 प्रश्न, 36 प्रश्न, ठीक है। और 36 प्रश्न में से आप लोग कितने प्रश्नों का आंसर पहले से जानते थे, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। बिल्कुल हम लोग आशा करेंगे कि आप लोग का जो अच्छे से अच्छे मार्क्स आ सके, क्योंकि कम दिन बचा हुआ और आप लोग को तैयारी बहुत ज़्यादा करना है, कोई दिक्कत नहीं भाई, आराम से हो जाएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, एक रैखिक बहुपद का घात होगा, एक रैखिक बहुपद का घात होगा। फ्रेंड्स, ऑप्शन ए दे रखा है जीरो, ऑप्शन बी दे रखा है दो, और ऑप्शन सी दे रखा है एक, और ऑप्शन डी दे रखा है कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, एक हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। एक रैखिक बहुपद, एक रैखिक बहुपद का घात होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, ठीक है। एक रैखिक बहुपद का घात कितना होगा, एक होगा। अगला प्रश्न दूसरा नंबर, एक घात वाला बहुपद कहलाता है, जिसका एक घात हो वो बहुपद कौन सा बहुपद कहलाता है। ऑप्शन ए है द्विघात बहुपद, ऑप्शन बी है त्रिघात बहुपद, और ऑप्शन सी है रैखिक बहुपद, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, दूसरा नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा रैखिक बहुपद कहलाता है, जिसका एक घात होगा, ठीक है। अगला प्रश्न तीसरा नंबर देखते हैं। तीसरा नंबर कह रहा है घात एक वाले बहुपद कहलाता है। देखिए घुमा फिरा के क्वेश्चन वही है, घात एक वाले बहुपद कहलाता है। तो ऑप्शन ए है द्विघात, और ऑप्शन बी है त्रिघात बहुपद, और ऑप्शन सी है रैखिक बहुपद, और ऑप्शन सी है बहुपद नहीं। तो फ्रेंड्स, एक घात वाला उल्टा पुल्टा करके क्वेश्चन पूछता है, हम भी सेट किए हैं उल्टा पुल्टा के, कहीं कोई दिक्कत नहीं, कोनो क्वेश्चन पूछेगा फटाक से आंसर ठोकिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा रैखिक बहुपद, एक बहुपद, एक पद वाले को, ठीक है, एक घात वाले को, सॉरी एक घात वाले को। अगला प्रश्न चौथा नंबर देखेंगे। चौथा नंबर बिल्कुल एक घातीय बहुपद का आरेख होता है। एक घातीय बहुपद का जो आरेख होता है, ऑप्शन ए अनंत रेखा, ऑप्शन बी वक्र रेखा पर, ऑप्शन सी सरल रेखा पर, ऑप्शन डी जो है कोई नहीं। तो बिल्कुल भाई साहब चौथा नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी, सरल रेखा पे। घातीय बहुपद का आरेख कैसा होता है, सरल रेखा मतलब सीधी रेखा पर, ठीक है।
अगला प्रश्न पांचवा नंबर, बिल्कुल आसान तरीका समझिए, दो घात वाले बहुपद डैश कहलाते हैं। भाई दो घात वाले बहुपद क्या कहलाते हैं, आप लोग सोचो तब तक हम लोग ऑप्शन करते हैं। ऑप्शन ए द्विघात बहुपद, ऑप्शन बी त्रिघात बहुपद, ऑप्शन सी रैखिक बहुपद और ऑप्शन डी बहुपद। तो पांचवा नंबर का आंसर हो जाएगा द्विघात बहुपद, जिसपे दो घात हो उसे द्विघात बहुपद कहते हैं, सिंपल है। चलिए अब ये देखिए आप लोग को याद होगा द्विघात बहुपद का व्यापक रूप, सबसे अच्छा सबसे व्यापक रूप क्या है, तो बिल्कुल आप लोग को याद होगा, नहीं याद होगा तभी याद दिलाते हैं। ऑप्शन ए दे रखा है A X plus B, option B दे रखा है A X square plus B X plus C और ऑप्शन सी दे रखा है A X square plus B X square plus C और ऑप्शन सी डी दे रखा है A X cube plus B X plus D. तो भैया याद होगा ना छः नंबर का B A X square plus B X plus C के रूप में रहता है व्यापक रूप द्विघात बहुपद, आप लोग देखे होंगे, ठीक है। अगला प्रश्न सातवां नंबर, बिल्कुल आसान है भाई साहब, त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप। देखिए त्रिघात, अब सिंपल सी बात है जिसमें घात तीन हो, जिसका घात तीन हो, तो आप, आप लोग समझ जाइएगा, ठीक है। आप लोग दिमाग लगाए तब तक हम ऑप्शन बोलते हैं A X square plus B X plus C, ये तो द्विघात हो गया। ऑप्शन बी ए ए ए पर एक्स, ए एक्स पर पावर फोर और plus B X cube plus C, और ऑप्शन सी देखा जाए A X cube plus B X square plus C X plus D, और ऑप्शन डी देखा जाए X square plus B X square plus C, तो ये भी द्विघात और ये भी द्विघात। तो भाई यहाँ पे क्या कर रहा है त्रिघात ना, तो सातवां नंबर का आंसर ठोको जिसपे घात तीन हो, तो कहाँ है घात तीन, यहाँ ना, तो ये राइट आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न आठवां नंबर चलेंगे, बिल्कुल आठवां नंबर, निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है, निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है। ऑप्शन ए माइनस सात, option B Y square minus root under three two, sorry two, ठीक है, option C three root sorry three root X plus two X plus seven, option D four X square minus three X plus seven. तो भैया निम्नलिखित में से कौन बहुपद नहीं है, तो बहुपद पहचानना है, बिल्कुल समझिए। देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कुछ भी नहीं दे रखा है, तो ये बहुपद नहीं है, निम्नलिखित में से ये बहुपद नहीं है। देखिए ये बहुपद है, ये बहुपद है, इस पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर दे रखा है ना, तो ये बहुपद नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद नहीं है, तो बहुपद है, ये भी बहुपद है, लेकिन सी ऑफ बहुपद नहीं है, बिल्कुल समझ गए। चलिए अगला प्रश्न नौवां नंबर, नौवां नंबर करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद है। तो भाई साहब देखिए बहुपद कैसे निकालना है वो आप लोग को मैं डिटेल से बाद में आप लोग को बता दूंगा, यहाँ पे सॉल्व करने पर डिस्प्ले में नहीं बनेगा, डायरेक्ट हम आपको आंसर बताते हैं। देखिए नौ नंबर का आंसर देख लीजिए, यहाँ पे एक, निम्नलिखित में कौन बहुपद है, तो यहाँ पे नौ नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, एक, ये जो है बहुपद है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं दसवां नंबर। अब दसवां नंबर में क्या है, निम्नलिखित में कौन बहुपद है।
कौन बहुपद है? ध्यान दीजिए, दिमाग लगाइए, आराम से हो जाएगा। दसवां नंबर का राइट आंसर हो जाएगा अभी ये बहुपद है, ये सब बहुपद नहीं है। सॉल्व करके देखिएगा तो आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इस पे पावर माइनस एक भी है, इसलिए वे बहुपद नहीं। यहाँ पे रूट अंडर टू एक्स है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है ही नहीं, इसलिए ये बहुपद नहीं। यहाँ पे ये भी यही समस्या है, इस पे एक्स स्क्वायर रहता है या कुछ भी रहता है, क्यों रहता है तो हो सकता था, ठीक है। ये बहुपद बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं, बारह ग्यारह नंबर, ठीक है। सिंपल सी दिमाग लगा के आप लोग को आंसर करना है ग्यारह नंबर का। निम्नलिखित में कौन सा बहुपद नहीं है? ऑप्शन ए है root under five x square minus three root two x plus four. Option B दे रखा है यहाँ पे one by one by four x cube minus three x square plus one upon root root under three x plus two. Option C दे रखा है x plus one by x. Option D दे रखा है three x square minus four x plus root under five. तो देखिए दिमाग लगाओ भाई, दिमाग लगाओ, क्या होगा इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, बहुपद नहीं है ये, ठीक है, बाकी सब बहुपद है। चलिए हम लोग देखते हैं बारह नंबर प्रश्न को। तो आ जाओ भाई, हम लोग देखते हैं बहु बारह नंबर प्रश्न, कौन रैखीय बहुपद का व्यंजक है? कौन रैखीय बहुपद का व्यंजक है? भाई दिमाग लगाओ। Option A two x minus five, option B x square plus one upon x plus three, option D two, ये ब्रैकेट दे रखा है, ठीक है, ब्रैकेट समझना, two x cube minus three x square plus five x plus seven, ठीक है, डी दे रखा। अब बताओ भाई ट्वेल्व नंबर का आंसर, इसका राइट आंसर जब कौन सा रैखीय बहुपद व्यंजक है? टू एक्स माइनस फाइव, इसका राइट आंसर यही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर, भाई साहब तेरह नंबर में है, निम्नलिखित में से कौन बहुपद हैं? बिल्कुल हैं या नहीं है तो समझ सकते हैं। X minus three by x, B option B दे रखा है x square minus three x plus one upon root under x. C देखिए two x cube minus four x square plus six, option D देखिए three three plus two two by x square minus two x plus five. निम्नलिखित में कौन बहुपद है? भाई तेरह नंबर का राइट आंसर हो गया सी, ये जो है बहुपद हैं, त्रिघातीय बहुपद हैं। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं चौदह नंबर, बिल्कुल आसान तरीका, आसान भाषा में समझते रहिए। निम्नलिखित में से कौन सा रैखिक बहुपद है? निम्नलिखित में से कौन सा रैखिक बहुपद है? ऑप्शन ए दे रखा है two x minus nine minus nine root under five, ठीक है। ऑप्शन बी दे रखा है x plus three by x, और ऑप्शन सी दे रखा है five minus one upon z, और ऑप्शन डी दे रखा है root under z minus one upon root under z. तो भाई दिमाग लगाओ, रैखिक बहुपद, रैखिक बहुपद जिसमें एक घात हो, एक घातीय को रैखिक बहुपद कहते हैं ना। तो चलिए चौदह नंबर है, देख लो भाई, चौदह नंबर का ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है।
अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर में क्या दे रखा भाई देख लो, ध्यान से समझ लो, ठीक है, बिल्कुल। निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद नहीं है? ये मतलब तीन ऑप्शन जो है सही है, लेकिन एक ऑप्शन जो कि सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑप्शन ये दे रखा है root under five, root under five x square minus three, minus three root under two, two x plus four. Option B देखिए one upon four x cube minus three x square plus one upon root under three x plus two, ठीक है। ऑप्शन सी दे रखा है x minus one upon x और डी दे रखा है three x square minus four x plus five, ठीक है। तो भाई पंद्रह नंबर का दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, बहुपद नहीं है ये, बिल्कुल बहुपद नहीं है, ठीक है, बाकी सब बहुपद दे रखा है। अगला प्रश्न सोलह नंबर देखेंगे, सोलह नंबर में दे रखा है फ्रेंड्स निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद नहीं है? भाई निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद नहीं है, सुनो भाई कौन सा बहुपद नहीं है। देखो सोलह नंबर का खटाक से मारो, खटाक से, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यहाँ आप देख लो ये बहुपद नहीं है, बिल्कुल आप लोग चेक करके ट्राई कर सकते हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये देखो भाई यहाँ पे पहले एक्स दे रखा है, कोई बात नहीं, यहाँ पे ये भी, ये तो बहुपद है, ये भी बहुपद है, लेकिन ये भी बहुपद है, लेकिन ये बहुपद कहीं से नहीं है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं सत्रह नंबर, सत्रह नंबर देखेंगे, बिल्कुल आसान तरीका, आसान भाषा में देखा जाए। सत्रह नंबर करा है किसी बहुपद के शून्यकों का संख्या उतनी ही होगी जितनी बिंदुओं पर बहुपद का आरेख को डैश काटता है। वाई अक्ष, एक्स अक्ष, वाई अक्ष, जेड अक्ष या कोई नहीं। तो भाई सत्रह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी, एक्स अक्ष, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे अठारह नंबर, अठारह नंबर दे रखा है यहाँ पे द्विघात बहुपद एक A x square plus B x plus C के आरेख का रूप नहीं है। ऑप्शन ए दे रखा सरल रेखा, ऑप्शन बी दे रखा वृत्त और ऑप्शन दे रखा परवलय और ऑप्शन डी दे रखा दीर्घवृत्त। द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C के आरेख का रूप होता है। तो देखिए अट्ठारह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, परवलयीय। आरेख का रूप क्या होता है, परवलयीय होता है। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं उन्नीस नंबर का, ठीक है, उन्नीस नंबर देख लेते हैं। उन्नीस नंबर में दे रखा द्विघात बहुपद के संगत आरेख के लिए कौन सत्य हैं। देखिए बिल्कुल समझिएगा, ऑप्शन ए दे रखा है ये आरेख एक्स अक्ष के को अधिकतम दो बिंदुओं पर काट सकता है। ऑप्शन बी दे रखा है ये आरेख एक्स अक्ष को जिन बिंदु पर काटती है उनके निर्देश एक्स निर्देशांक बहुपद के शून्यक हैं। ऑप्शन सी यह, यह आलेख आरेख एक्स अक्ष को नहीं काट सकता है, इनमें से सभी। तो उन्नीस नंबर देखिए इनमें से सभी वाला लगभग राइट ही आंसर होता है, ठीक है, इसका राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं बीसवां नंबर।
चलिए बीस नंबर देखते हैं प्रश्न। एक रैखिक बहुपद का शून्यकों की संख्या होता है, एक रैखिक बहुपद का शून्यकों की संख्या कितना होगा? तो भाई बीस नंबर का जो है एक रैखिक, एक रैखिक वाला जो है, एक रैखिक वाला एक ही गुना होगा, उसका शून्य की संख्या एक ही होगा, याद रखना। इक्कीस नंबर देखते हैं, द्विघात बहुपद के शून्यकों की अधिकतम संख्या क्या होगा? द्विघात, अब देखिए एक रैखिक वाला का एक हुआ तो द्विघात वाला का कितना होगा? द्विघात बहुपदों की शून्य की अधिकतम संख्या कितना हो सकता है? ऑप्शन ए दे रखा दो, ऑप्शन बी दे रखा तीन और ऑप्शन सी दे रखा एक और ऑप्शन डी दे रखा चार। चलिए इक्कीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा, इक्कीस नंबर का राइट आंसर जो है ए हो जाएगा दो। द्विघात बहुपद का शून्य की संख्या कितना होगा? अधिकतम दो होगा। आइए तीसरा बाईस नंबर, एक त्रिघात बहुपद के शून्यकों की अधिकतम संख्या क्या होगा? एक त्रिघात बहुपद का, अब देखिए बाईस एक का एक हो गया, द्विघात का दो हो गया, अब अपने से दिमाग लगाइए त्रिघात का क्या होगा? तो बहुत सारे बच्चे जो हैं सोच रहे होंगे तीन एक होगा, तो बिल्कुल राइट आंसर तीन हो जाएगा। अगला प्रश्न तेईस नंबर, तेईस नंबर कह रहा है यहाँ पे कि घात एन के किसी बहुपद के शून्यकों की अधिकतम संख्या है, तो n minus three B n minus two C n minus one D n. घात एन के किसी बहुपद के शून्यकों की संख्या अधिकतम क्या होगा? भाई दिमाग काम कर रहा है, एन ही होगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एन ही हो जाएगा, दिमाग ज़्यादा नहीं लगाना है, ठीक है। चौबीस नंबर में आइए, चौबीस नंबर कह रहा है बहुपद x square minus sixteen x plus thirty में क्या घटाया जाए कि प्राप्त बहुपद शून्य पंद्रह हो। बहुत सस्ता, बहुत इजी तरह से आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम डिस्प्ले पे सॉल्व नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे जगह की कमी है। तो फ्रेंड्स इसका हम राइट आंसर बताते हैं आप लोग को, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा पंद्रह। अगला प्रश्न पच्चीस नंबर, बहुपद x square minus five x plus four में क्या जोड़ा जाए कि प्राप्त बहुपद की संख्या तीन हो, बहुपद की शून्यकों की संख्या तीन हो। ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी पाँच। आप लोग क्या कीजिए, इसको पॉज कर लीजिए वीडियो को और इसको सॉल्व करके बता दीजिए, ठीक है। फिलहाल हम आपको इसका राइट आंसर करवा देते हैं ताकि आप लोग को आसान हो। इसका राइट आंसर हो गया बी, पच्चीस नंबर, ठीक है, बी। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं सोल छब्बीस नंबर, और छब्बीस नंबर में दे रखा है बहुपद x square minus k x minus fourteen का एक शून्यक माइनस टू है तो के का मान डैश होगा, क्या होगा? बिल्कुल समझिए, ऑप्शन ए उन्नीस, ऑप्शन बी चालीस, ऑप्शन सी एक फोर्टी सॉरी इक्कीस, ऑप्शन डी क्या है पंद्रह, ठीक है, समझ लेते हैं। X square minus k x minus fourteen का शून्यक दो है तो के का मान क्या होगा? तो छब्बीस नंबर का हम आपको राइट आंसर बताते हैं, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर देखा जाए, सत्ताईस नंबर का रहा है बहुपद x square my plus k x minus four का एक शून्यांक दो है तो के का मान डैश होगा, क्या होगा? बिल्कुल समझिएगा, ठीक है। सत्ताईस नंबर का, सत्ताईस नंबर का राइट आंसर जो होगा ए हो जाएगा जीरो। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स अट्ठाईस नंबर, और अट्ठाईस नंबर में देखा जाए यहाँ पे कह रहा है एम के किस मान के लिए माइनस फोर बहुपद x square minus x minus two m plus two एक शून्यक है। एम के किस मान के लिए माइनस फोर बहुपद x square minus x minus two m plus two एक शून्यक है। तो बिल्कुल इस चीज़ को समझते हैं। ऑप्शन ए दे रखा है चार, ऑप्शन बी दे रखा है आठ, ऑप्शन सी दे रखा है नौ और ऑप्शन डी दे रखा है क्या भाई पाँच। चलो अट्ठाईस नंबर का राइट आंसर करवाते हैं हम आपको, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ। अगला प्रश्न उनतीस नंबर, और उनतीस नंबर यहाँ पे दे रखा है x square minus four sorry x square plus four x plus four के शून्यक निम्नलिखित में से कौन सा का भाई द्विघात समीकरण है, इसको सॉल्व करके आप इसका शून्यक निकाल सकते हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं। फिलहाल चलते हैं इसके आंसर की ओर लेके। ऑप्शन ए दे रखा है वन और फोर, ऑप्शन बी दे रखा है टू और टू, और ऑप्शन सी दे रखा है माइनस टू और टू, और ऑप्शन डी दे रखा है टू वन अपॉन टू। देखो भाई अब देखो यहाँ पे इसका राइट आंसर जो हो जाएगा माइनस टू और टू हो जाएगा। अब यहाँ पे कॉम्बिनेशन देखो फोर का फोर का, यहाँ पे टू प्लस टू हो जाएगा, two x plus two x होगा, तो यहाँ पे बात तो वही है माइनस टू ही टू होगा, क्योंकि आगे तो कुछ हो नहीं सकता है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं तीस नंबर का। फ्रेंड्स चलिए तीस नंबर प्रश्न देखते हैं। कह रहा द्विघात बहुपद x square minus five x plus six के शून्यांक है। इसका जो ऑप्शन ए दे रखा है एक माइनस एक, ऑप्शन बी दे रखा है दो और एक, ऑप्शन सी दे रखा है दो और तीन, और ऑप्शन डी दे रखा है माइनस दो और माइनस तीन। तो फ्रेंड्स इसका हम राइट आंसर करवा देते हैं आप लोग को, आप लोग इसको सॉल्व जरूर कर लेना भाई, ये सब्जेक्टिव टाइप में भी पूछे जाते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा तीस का सी हो जाएगा दो और तीन। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे इकतीस नंबर, इकतीस नंबर में है थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह का शून्यांक ज्ञात करना है। तो भाई इसको भी आप लोग ज्ञात कर लो, ठीक है। और फ्रेंड्स अभी जो है इकतीस प्रश्न बता चुके हैं हम आप लोग को, इसमें से कितने प्रश्न का आंसर आप लोग जानते थे आप हमें कमेंट करके बताइए। और हम आपको बोले थे छत्तीस प्रश्न बताएंगे, लेकिन टाइम अधिक होने की वजह से हम आपको इकतीस प्रश्न पे ही ख़त्म करते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर आएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग सेट बाय सेट मारते चलिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट गाइड लेता हूँ कि यदि आप लोग चैप्टर वाइज कंप्लीट कर लीजिएगा तो कोई दिक्कत होने का चांस ही नहीं है। भाई वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। फिलहाल इसका आंसर भी करवा देते हैं। चलिए इकतीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा दो और माइनस दो हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना और दोस्तों के साथ शेयर करना है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। एक दो दोस्त के साथ शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं एक नई वीडियो को लेकर, तब तक के लिए bye, take care, good bye.